हेलो एवरीवन, आज हम जो हमारा PhD course work होता है सिक्स मंथ का, it means PhD से पहले जो हमारा कोर्स होता है जिसे हम pre PhD भी कहते हैं, उसके syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे कि उसमें कितने पेपर होते हैं, क्या-क्या उसका syllabus होता है। तो इसमें जो हमारे पहले तीन पे एग्ज़ाम होते थे, research methodology, core subject paper और computer application in research, but अब इसमें एक पेपर और ऐड हो गया है, रिसर्च एंड पब्लिकेशन एथिक्स। ये एग्ज़ाम जो है हमारा हंड्रेड मार्क्स का होता है, फर्स्ट पेपर रिसर्च मेथडोलॉजी का, जिसमें एटीन मार्क्स हमारे एग्ज़ाम हमारे पेपर के लगते हैं और ट्वेंटी मार्क्स हमारे इंटरनल असेसमेंट के लगते हैं। उसी तरह हमारा सब्जेक्ट का पेपर भी इसी तरह होता है, ठीक है। इसमें ये भी हमारा हंड्रेड मार्क्स का होता है, ट्वेंटी इंटरनल असेसमेंट के और एटीन हमारे एग्ज़ाम के। जो पेपर थर्ड होता है वो फिफ्टी मार्क्स का होता है, उसमें टेन असेसमेंट के और फोर्टी का हमारा एग्ज़ाम होता है। रिसर्च एंड पब्लिकेशन एथिक्स में भी हमारे ट्वेंटी फाइव नंबर असेसमेंट के लगते हैं और ट्वेंटी फाइव का ही एग्ज़ाम होता है और सभी का जो टाइम ड्यूरेशन है वो इक्वल होता है थ्री थ्री आवर्स। अब क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं और कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो हमारा फर्स्ट पेपर होगा उसमें हमारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे नाइन क्वेश्चन। वन क्वेश्चन होगा जो वो कंपलसरी होगा और बाकी जो फोर यूनिट्स हैं उनमें से टू टू क्वेश्चन आएंगे, उनमें से हमें हर यूनिट में से एक एक क्वेश्चन करना है। It means total हमें फाइव क्वेश्चन करने हैं, वन क्वेश्चन हमें कंपलसरी है और बाकी चारों यूनिट्स में से एक एक क्वेश्चन करना है। हर क्वेश्चन सिक्सटीन मार्क्स का होगा। इसी तरह हमारे सब्जेक्ट में भी इसी तरह हमें फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे, वन क्वेश्चन जो होगा वो कंपलसरी होगा। और जो हमारा पेपर थर्ड है इसमें हमारे क्वेश्चन आएंगे फाइव क्वेश्चन आएंगे, वन क्वेश्चन कंपलसरी होगा, हर एक क्वेश्चन एट मार्क्स का होगा और जो बाकी फोर क्वेश्चन है वो फोर यूनिट में से एट क्वेश्चन आएंगे, उनमें से हमें एक एक क्वेश्चन करना है। इसी तरह हमारे रिसर्च एंड पब्लिकेशन एथिक्स में भी हमारे नाइन क्वेश्चन आएंगे, हर क्वेश्चन फाइव मार्क्स का होगा, एक क्वेश्चन जो होगा वो कंपलसरी होगा और बाकी जो है वो फोर यूनिट में से दो दो क्वेश्चन आएंगे, उनमें से हमें कोई भी हर एक यूनिट में से एक क्वेश्चन करना है। तो इस तरह से जो हमारा PhD course work है उसमें हमारे चार पेपर लिए जाते हैं। इन चारों पेपर में जब हम पास हो जाते हैं तो हमारा जो हमें गाइड प्रोवाइड हो जाता है और जो हमारा PhD वाला काम है वो स्टार्ट हो जाता है। इस छः छः महीनों में हमें जो हमारे सिक्स मंथ है, हमें इन syllabus की, इसके बारे में कि रिसर्च के बारे में, रिसर्च होती क्या है, हमारा जो टॉपिक है वो सिलेक्ट करना है, किस टॉपिक पर हम रिसर्च कर, करना चाहते हैं, क्यों करना चाहते हैं, ये हमारा टाइम पीरियड इसी इन सिक्स मंथ में हम डिसाइड कर लेते हैं कि हमें इस टॉपिक पर रिसर्च करनी है। और जो हमारे इंटरनल असेसमेंट के हैं वो हमारे सेमिनार के बेस पर, हमारी अटेंडेंस वगैरह के बेस पर, हमारे बिहेव के बेस पर हमारे मार्क्स डिसाइड किए जाएंगे। और अगर आप इनका syllabus जो है डिटेल में जानना चाहते हो कि फर्स्ट पेपर का syllabus क्या होता है, सेकंड पेपर में क्या पूछा जाता है, थर्ड पेपर में क्या पूछा जाता है और फोर्थ पेपर में क्या पूछा जाता है। जो हमारा फोर्थ पेपर है ये न्यूली ऐड हुआ है, तो इसमें जो हमारा syllabus है वो भी हम आपको, अगर आप जानना चाहते हो तो हम आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपको बता देंगे। और हाँ, अगर आप खुद ही अगर देख सकते हो तो जो हमारे यूजीसी की साइट पे जाकर आप चेक कर सकते हो कि हमारा जो syllabus है वो क्या है। ठीक है, ये यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है कि आपका किस तरह से एग्ज़ाम लिया। कई यूनिवर्सिटी में क्या है, एग्ज़ाम नहीं लिया जाता। कई यूनिवर्सिटी में आपको ये कह दिया जाता है कि भाई क्वेश्चंस आप इस तरह से बना के लेके आइए, तो उनकी जो कॉपी है, जो क्वेश्चंस वो घर से लिख के लेके आते हैं, उनको एक कमेटी है जो वो चेक करती है। तो ये आपकी यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है कि वो एग्ज़ाम कंडक्ट कर रही है, किस तरह से आपका कोर्स वर्क कंप्लीट करवा रही है। Thank you for watching this video. और अगर कोई और PhD से रिलेटेड या फिर नेट जेआरएफ से रिलेटेड आप हमसे कुछ जानना चाहते हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपकी कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। Thank you.